दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Autopilot से रिलेटेड। तो जब भी bridge equipment and watch keeping का जो EXAM होता है अपना MMD में, तो जिसको हम लोग bridge equipments and watch keeping, तो ज़्यादातर लोग यार पता नहीं BWK में कैसे फेल हो जाते हैं। बट मैंने तो EXAM दिया था तो मेरा तो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही BWK पास हुआ। तो उसमें अगर मेरे को पूछता है कि जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चंस ना, यहाँ पे अगर हमसे पूछता कि describe the Autopilot as an aid to navigation, तो अगर मेरे से ये सवाल पूछते MMD के रिटन के EXAM में, तो भाई मैं कैसे आंसर करता वो मैं दिखा रहा हूँ, मैंने जो अपना नोट्स बनाया था। तो फर्स्ट जो इसमें हम लोग बोलेंगे क्या कि Autopilot is the ship steering controller which automatically manipulates the rudder to decrease the error between the reference heading and the actual heading. तो Autopilot का बेसिकली काम क्या होता है कि Autopilot क्या करता है, एक रेफरेंस हेडिंग, जो कि हम लोग जब भी एक एग्जांपल लेते हैं कि हम लोग क्या किए कि 150 डिग्री ट्रू पे हमें जहाज़ को स्टीयर करना है, तो 150 पे ला करके हम लोग क्या कर देते हैं, Autopilot में डाल देते हैं या कोर्स सेलेक्टर नॉब, उससे हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं कि 150 पे हमें वेसल्स को स्टीयर करना है। अब उसके बाद जैसे ही Autopilot में डाल देते हैं तो मान लो कि अभी जो करंट कोर्स था 155 है, तो उसको क्या करता है जो Autopilot है वो रडर को इंस्ट्रक्शन देता है कि रडर को ऐसे एडजस्ट करो ताकि हमारा जो हेडिंग है 150 पे आ जाए। तो वही लिख रहा है यहाँ पे, डिक्रीज करता है error between the reference heading and the actual heading. तो ऐसे करके वो बेसिक प्रिंसिपल है इसका Autopilot का। सेकेंड क्या बोलता है कि Autopilot perform the action of helmsman, sometime even do better job. तो हेल्म्समैन तो हमें पता ही है जो कि वेसल्स को स्टीयर करते हैं, तो हेल्म्समैन का काम किसका है, Autopilots का काम है। बस यही डिफरेंस है कि जो हेल्म्समैन है वो खुद से करते हैं, Autopilot जो है ऑटोमेटिक करता है सेम काम को। थर्ड क्या है कि जो Autopilots है वो रिड्यूस करता है फ्यूल के कंजम्पशंस को as zigzag course is avoided. तो जहाँ तक अगर हम लोग मैनुअल स्टीयरिंग कर रहे होते हैं, हैंड स्टीयरिंग, तो क्या होता है कि वेसल एक फिक्स ट्रैक पे नहीं हम लोग रख पाते हैं, हमेशा जिगजैग थोड़ा ना थोड़ा तो जिगजैग कोर्स बन ही जाता है। तो इसलिए अगर Autopilot पे रखते हैं तो उससे क्या होता है, फ्यूल का कंजम्पशन हम लोगों का बहुत ही रिड्यूस हो जाता है। अब ये पॉइंट लिखने के बाद हम लोग क्या शो करेंगे अपने EXAM के पेपर में कि इसका जो वर्किंग होता है Autopilots का, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वर्किंग। तो हम वर्किंग डिस्कस करेंगे अब कि Autopilot कैसे काम करता है, जो, जो कि बेसिकली पूछा गया हम लोगों से कि as an aid to navigation से। तो यहाँ पे दो ऑप्शन देख रहा हुआ, एक होता है कंपास और एक है course select, course set controller, जिसको जो नॉब होता है ना, कोर्स सेलेक्टर नॉब, जो कि हैंड स्टीयरिंग से जैसे ही Autopilot में डालते हैं, या तो दो ही ऑप्शन है। तो मान लो कि हम लोग पहले ऑप्शंस पे ही बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने क्या किया कि कंपास हमने ऑर्डर दिया कि 150 पे हमें एस करना है, ठीक है। हमने कंपास को 150 दिया कोर्स सेट कंट्रोलर से, बट अभी कंपास पे क्या है कि 155 दिखा रहा है और कोर्स सेट कंट्रोलर से हमने 150 पे उसे एडजस्ट करने को बोला। इन दोनों से, कंपास से और कोर्स सेट कंट्रोलर से आउटपुट जो है वो किसको जा रहा है, वो आउटपुट चला जा रहा है यहाँ पे कंट्रोल यूनिट के पास। कंट्रोल यूनिट के पास जैसे ही कंपास से और कोर्स सेट कंट्रोलर से इनपुट आ रहा है, तो ये कंट्रोल यूनिट का काम क्या होता है कि वो दोनों, दोनों में से जो भी आउटपुट आएगा, जो कि प्रेजेंट हेडिंग जो है इंडिकेट करता है कंपास से, और जो आउटपुट है कोर्स सेलेक्टर से, उसको कंट्रोल यूनिट में फेड करता है। और इन दोनों का जो हेडिंग का डिफरेंस होगा उसको वो लोग कहाँ डालता है, एरर एम्पलीफायर में चला जाता है। अब एरर एम्पलीफायर को पता है कि अब क्या करना है। अगर सपोज करो 150 पे हमें स्टीयर करना है और अगर हम लोग अभी 155 पे हैं तो जहाज़ को और कितना करना पड़ेगा, 5 डिग्री टू पोर्ट लाना पड़ेगा। तो एरर एम्पलीफायर को पता है कि अब रडर को ऐसे एडजस्ट करो कि 5 डिग्री पोर्ट वेसल स्विंग कर सके। यहाँ पे टेलीमोटर ट्रांसमीटर और टेलीमोटर रिसीवर। अब यहाँ पे हम लोगों को एक चीज़ तो मालूम ही है कि जो टेलीमोटर ट्रांसमीटर होता है वो तो ब्रिज पे होता है, लेकिन टेलीमोटर रिसीवर जो है वो होता है इंजन रूम में, स्टीयरिंग फ्लैट पे। तो अब ये जो एरर था 5 डिग्री पोर्ट जो ऑर्डर है, जो एरर था उसको उन्होंने ट्रांसमिट किया टेलीमोटर के ज़रिए स्टीयरिंग गियर को। अब ये स्टीयरिंग गियर्स को इंस्ट्रक्शन मिल गया है कि वो 5 डिग्री पोर्ट लाना है रडर को, और यहाँ से स्टीयरिंग गियर क्या करता है, अपना जो रडर है उसको मैनिपुलेट करना स्टार्ट करता है और वो 5 डिग्री पोर्ट तक लेते आता है। और उसके बाद जैसे ही ये 5 डिग्री पोर्ट लाएगा तो ये फीडबैक देता है किसको, फिर से एरर एम्पलीफायर को फीडबैक देता है। अगर फिर से यहाँ पे एरर एम्पलीफायर में अगर एरर ज़ीरो हो गया तो रडर जो होता है मिड शिप चला जाता है और हम लोग जो 150 को स्टीयर कर रहे होते हैं। बट अगर फिर से यहाँ पे एरर कुछ आ जाता है तो फिर वो एरर को सेम टेलीमोटर ट्रांसमीटर रिसीवर के जरिए स्टीयरिंग गियर को ट्रांसमिट करता है और फिर वहाँ से वो रडर एडजस्ट करता है। तो उसी को इन्होंने यहाँ पे लिख दिए हैं कि फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट पॉइंट लिखे हैं क्या कि course is selected by the course selector knob. तो या तो हम लोग जो नॉब बना रहता है उससे भी कोर्स को सेलेक्ट करते हैं, नहीं तो मान लो कि अभी हैंड स्टीयरिंग कर रहे थे और फिर उसके बाद हम लोग जैसे 150 के आसपास आता है तो हम क्या करते हैं Autopilot पे डाल देते हैं। तो दो ही तरीका है, या तो Autopilot पे डाल दो या कोर्स सेलेक्टर नॉब से सेलेक्ट करते हैं हम लोग कोर्स को। सेकेंड पॉइंट क्या है कि present heading is indicated by the compass. तो अभी मान लो कि हमने तो कोर्स सेलेक्टर नॉब से सेलेक्ट किया है कि 150, बट प्रेजेंट हेडिंग क्या है 155 है। सेकेंड थर्ड पॉइंट है output from the compass and the course selector knob is fed to the control unit. दोनों से आउटपुट क्या आया कि 5 डिग्री पोर्ट लाना है वेसल्स को।
उसके बाद क्या है कि difference between the two signal is causing the output error fed to the error amplifier. अब एरर एम्पलीफायर को पता है कि फाइव डिग्री पोर्ट अब रडर को लाना पड़ेगा ताकि हम लोग स्टीयर कर सके वन फाइव ज़ीरो को। तो वहाँ से जो आउटपुट एरर जो होता है एरर एम्पलीफायर से उसको ट्रांसमिट करते हैं किसको, स्टीयरिंग गियर्स को, via telemotor transmitter and telemotor receiver. अब टेलीमोटर ट्रांसमीटर और रिसीवर्स के जरिए स्टीयरिंग गियर्स को यह इंस्ट्रक्शन मिल गया है क्या कि फाइव डिग्री पोर्ट वेसल्स को स्टीयर एडजस्ट करना है। तो वहाँ से क्या हुआ कि स्टीयरिंग गियर जो है एडजस्ट करता है रडर को as required and send the feedback to the error amplifier. तो बेसिकली यही Autopilot है कि जो भी Autopilot जो है वो स्टीयरिंग गियर को कंट्रोल करता है।